घटक है RJD वो आज भी युगराज और राजा के तरह काम करते हैं ना तो वो माले से पूछे ना कॉंग्रेस को अप्रोच किया ना CPI-CPM को बुलाया अंतिम दिन एक घंटे के लिए वो जाके पिकनिक मनाने गए तो आपने पहले तो इस्तमार किया विमाजी को बाद में भली का बकरा बना दिया पडिवार को बरबाद करने की कोशिस की गई वो एंडिये और महागटबंदन के जो घटक है RJD वो आज भी युगराज और राजा के तरह काम करते हैं ना तो वो माले से पूछे अंतिम दिन एक घंटे के लिए वो जाके पिकनिक मनाने गए जब एक सब्ता से पूरा सरकार गोंगों जा रही थी लगा हुआ था पूरी ताकट लगा हुई थी तो आपने पहले तो इस्तमार किया विमाजी को बाद में भली का बकरा बना दिया पड़िवार को बरबाद करने की कोशिस की गई और भीमाजी के साथ कोडिनेशन नहीं बढाया गया हम तो भाद भी मांगे हैं पूरा जनता से लोग सबा में 11,000 बोंट मिली अभी उनको 33,000 बोंट मिला और मैं जानना चाहता हूँ जद्यू को 75,000 लोग सबा में भोंट मिली थी 92,000 24,000 से हम पीछे थे हम जानना चाहते हैं कि जद्यू का वो भोंट किसने शिप्ट किया चलाकी से निर्दलियक के पक्ष में और कौन लोग हैं इसके पीछे पूरा का पूरा मैं कॉंग्रेस को सावधान करना चाहूँगा कि बचिये बिहार की जनता दोनों आत्मी से उप चुकी है एक नया रास्ता ढूंड रही है और ये रास्ता कॉंग्रेस दे सकती है एक नये गटबंदन के सार्थ क्योंकि अत्यन पिछ्री जाती का जो सबसे अधिक भूट है कोसी सिमांचल मिद्रांचल में उनका मोभंग हुआ है नितीजी और आरजेडी से उची जात के लोग नितीजी और आरजेडी को भूट देना नहीं चाहते इसलिए स्वभाविक कॉंग्रेस समती बनेगी या हार 20 सालों से जो काम नहीं किया गया रुपोली की जनता के सार्थ ये भीमा जी की हार नहीं है ये हार है 20 साल जो जदियों को भूट दिया काम नहीं हुआ कोशी सिमांचल में रुपोली में दूसरा कोई भी ओप्सन नहीं था इसलिए वहां की जनता ने भूट दे दिया और ये समझ लेने की जोरत है आने वाला पीर ही इन दोनों गटबंधन को नकारा है हर किमत पर अभी भी अहंकार समाप्त करने की जोरत है और युबराज मत बनिये फर्मान मत दीजिये और नितीज बाबु अपने मंत्री लोगों को कहिए अपने MP MLA को बोलिए अपने माँ बाब बेटा के नाम से जो रजिस्टेशन करा के ठेकेदारी कर रहे हैं लूट रहे हैं और दूसरे पर भायार करवाते हैं बैटके और आपका पदादिकारी और नेता मंत्री मेल करके मरवाता है जादुका को जादुका परिबार की हत्या सरकार की में रहने वाले लोगों के द्वारा की गई